चलिए आज मैं बात करूंगा भारत के प्रधानमंत्रियों की कुछ बड़ी-बड़ी बेवकूफ़ियों के कारण, जिन बेवकूफ़ियों को देश जो है आज भी भुगत रहा है, ऐसी बेवकूफ़ियों पर मैं बात करता हूं। तो सबसे पहले जो है हमारे प्रधानमंत्री jawaharlal nehru ने बहुत सारी बेवकूफ़ियाँ की। सबसे बड़ी बेवकूफ़ी जो थी वो ये थी कि इन्होंने यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की परमानेंट मेंबरशिप को रिजेक्ट कर दिया। तो अगर आज हम परमानेंट मेंबर होते तो हम बड़े ही ताकतवर होते, तो ये फ्री में मिल रहा था लेकिन इन्होंने लिया नहीं। दूसरी सबसे बड़ी बेवकूफ़ी ये और कर दी कि उन्होंने चाइना को इस पर सपोर्ट कर दिया। चाइना को एक तरह से इन्होंने जो है यूएन का परमानेंट मेंबर बनवा दिया, वो भी तब जब 1962 में चाइना ने हम पर हमला किया था। तो इतनी ज़रूरत से ज़्यादा दरिया दिली जो nehru दिखा रहे थे नोबेल पीस प्राइज़ के लिए, वो देश जो है आज भी भुगत रहा है। उस समय के अमेरिकी राष्ट्रपति कैनेडी ने जो है भारत को ऑफ़र किया था कि आप जो है न्यूक्लियर बॉम्ब ले लीजिए, हम आपको बनाना भी सिखा देते हैं और आप जो है चाहें तो रेडीमेड भी ले लीजिए। क्योंकि जब चाइना ने तिब्बत पर हमला किया था तो उन्हें लग रहा था कि एशिया में चाइना का डोमिनेंस जो है उसके लिए अच्छा नहीं होगा, तो उन्होंने एक बढ़िया ऑफ़र की थी। लेकिन nehru जो है जो कि अपनी ज़रूरत से ज़्यादा शांतिवादी होने का दिखावा करने में लगे हुए थे पूरी दुनिया में, उन्होंने जो है इसको रिजेक्ट कर दिया, कह दिया कि भारत जो है एक शांतिपूर्ण देश है, उसको परमाणु हथियारों की ज़रूरत नहीं है। अगर nehru ने जो है उस समय इसको स्वीकार कर लिया होता तो ना तो उन्नीस सौ बासठ में चाइना हमला करने की हिम्मत करता, ना ही 1965 या इकहत्तर में पाकिस्तान करने की हिम्मत कर लेता। इसके बारे में काफ़ी अच्छा जो है एक किताब में लिखा गया है, ए लाइफ इन डिप्लोमेसी, इसको आप पढ़ सकते हैं, काफ़ी डिटेल में इस, आपको इसकी जानकारी मिल जाएगी। nehru ने एक और गलती ये की कि जम्मू कश्मीर की विधानसभा में जो है कश्मीर को ज़्यादा सीटें दिलवा दी। जम्मू कश्मीर जो है तीन पार्ट में है, एक जम्मू है, एक कश्मीर है और एक लद्दाख है। सबसे ज़्यादा बड़ी आबादी जो है वो है जम्मू की, लेकिन इन्होंने जो है सीटें जो है जो है अपनी शेख अब्दुल्ला के झांसे में आके जो है सबसे ज़्यादा सीटें जो है कश्मीर के एरिया को दिला दी। तो तिहत्तर सीटें जो है पिछहत्तर में से जो है अकेली कश्मीर पे आ जाती हैं, और जहाँ पे जो है एक तरह से बाद में हिंदुओं का पूरी तरह सफाया कर दिया गया और 370 जैसी चीज़ जो है इसके कारण जो है एक तरह से पाकिस्तान का और कश्मीरियों का एक अलग ही यहाँ डोमिनेंस होता है। भारत की राजनीति जो है वहाँ पे ज़्यादा दखल नहीं दे पाती। तो एक बड़ी समस्या जो है इस एक बड़ी गलती के कारण हो गई है और ये समस्या जो है आज भी हम सहन कर रहे हैं। कश्मीर के मुद्दे को यूएन में ले जाना जो है nehru की एक और बहुत बड़ी गलती थी।
आर्मी ने जो है टाइम मांगा था दो हफ्ते का कि दो हफ्ते आप और दे दो हमें, उसके बाद आपको जहाँ जाना है चले जाओ, दो हफ्ते में जो है हम पूरा कश्मीर ले लेंगे। लेकिन nehru को जल्दी पड़ी थी, वो जाके जो है यूएन पहुँच गए और एक अनडिस्प्यूटेड इशू को डिस्प्यूटेड इशू बना दिया। तो कायदे से जो है हरि सिंह ने ऑफिशियली लीगली जो है भारत में कश्मीर का विलय कर दिया था, लेकिन nehru जो है यूएन में गए तो इसको एक डिस्प्यूटेड मामला बना दिया जो कि डिस्प्यूटेड कहीं से भी नहीं था, और बहुत बड़ा जो है नुकसान इसका हमें आज भी होता है। उन्नीस सौ बासठ में जो चाइना ने हमला किया था वो भी nehru की जो है ज़रूरत से ज़्यादा उदारता, हिंदी चीनी भाई भाई वाली बात के कारण हुआ है। इस पर जो है दो वीडियो मैंने अलग से बनाए हैं जिनको आप देख सकते हैं डिटेल में जानकारी के लिए। एक और बेवकूफ़ी nehru की ये थी कि उनकी इकोनॉमिक पॉलिसी जो है बड़ी ही घटिया स्तर की थी। nehru का ये मानना था कि प्राइवेट सेक्टर जैसी कोई चीज़ होनी ही नहीं चाहिए, वो जो है हर चीज़ जो है एक तरह से गवर्नमेंट के कंट्रोल में रखना चाहते थे, या बोलें तो अपने कंट्रोल में रखना चाहते थे। एक्सपोर्ट को ये बुरा मानते थे, सोचते थे कि यार हम जो है खुद ही बनाएंगे, खुद ही खाएंगे, दूसरे देश से ना कुछ लेंगे और ना ही दूसरे देश को कुछ बेचेंगे। तो एक क्लोज इकोनॉमी इन्होंने कर रखी थी, जिसका नतीजा ये हुआ कि आज़ादी के बाद जो है हमारी ग्रोथ रेट सिर्फ चार परसेंट रही, जबकि गधे से गधे, बैकवर्ड से बैकवर्ड देशों की ग्रोथ रेट भी 5.2 परसेंट के ऊपर थी। तो हम साधन संपन्न होने के बावजूद भी वो आर्थिक तरक्की नहीं कर पाए जो हम कर सकते थे बड़े आराम से। तो ये जो है nehru की गलत इकोनॉमिक पॉलिसी का नतीजा रहा और इसी के कारण जो है हम आज जो है डेवलप्ड नेशन नहीं बन पाए। एक और गलती ये थी कि भाषाओं के आधार पर राज्यों का बंटवारा करना, ये जो है एक बड़ी गलती थी, क्योंकि जिस देश के नागरिक आपस में बटे हुए होते हैं वो देश जो है कभी भी उतनी उन्नति नहीं कर पाता। आंध्र प्रदेश के एक नेता थे पोत्ती श्रीरामुलु, ये जो है भूख हड़ताल पे बैठ गए थे। इन्होंने डिमांड की थी कि भाई एक अलग तेलुगु राज्य होना चाहिए। राजेंद्र प्रसाद जो कि उस समय राष्ट्रपति थे, वल्लभ भाई पटेल, दोनों ने ही जो है इस बात का विरोध किया था कि भाषा के आधार पर कोई राज्यों का डिवीजन नहीं होना चाहिए। लेकिन जो है पोत्ती जी की जो है मृत्यु हो गई भूख हड़ताल में, तो उनको nehru को लगा कि कहीं जो है हमारी सत्ता को नुकसान ना पहुंचे, इसलिए जो है इन्होंने आंध्र प्रदेश को जो है भाषा के आधार पर एक अलग राज्य बना दिया। अब इसका नतीजा ये हुआ कि बाद में जो है और प्रांतों से भी यही आवाज़ उठने लगी, तमिलनाडु से उठने लगी, कर्नाटक से उठने लगी, और जिसका नतीजा ये है कि आज जो है देश के जितने भी राज्य बने हुए हैं सब भाषा के आधार पे बने हुए हैं। अब यही भाषा के आधार पे राज्य जो हैं वो देश के लोगों को एकजुट नहीं होने देते। तो भाषा के आधार पे भी जो है हमारे देश में कई डिवीज़न है, और जहाँ पे भी लोग बटे हुए होते हैं वहाँ उन्नति उस स्पीड से नहीं हो सकती जैसे कि ना बटे हों तो हो सकती है।
एक और बेवकूफ़ी nehru की ये रही कि उन्होंने कोको आइलैंड जो है बर्मा को गिफ्ट में दे दिया। तो 1948 में nehru जो है बर्मा गए थे तो उन्होंने जो है गिफ्ट में दे दिया। बाद में जो है बर्मा ने इसको जो है चाइना को लीज पे दे दिया उन्नीस सौ चौरानवे में, जो कि अभी भी चाइना के पास है। अब चाइना जो है इस आइलैंड से भारत की जो नौसेना है उस पर अपनी नज़र रख सकता है। तो ये जो है हमारे लिए अच्छी बात नहीं है और ये इसका भी जो है हम आज खामियाजा भुगतते हैं। कबाब वैली को भी जो है nehru ने जो है गिफ्ट में दे दिया था बर्मा को उन्नीस सौ बावन में। और ये जो वैली है ये कश्मीर से भी ज़्यादा सुंदर है, तो अगर ये हमारे पास होती तो बहुत बढ़िया टूरिस्ट यहाँ पे आते और देश की इकोनॉमी में जो है और वृद्धि होती, लेकिन इसको भी गिफ्ट में दे दिया nehru ने, तो एक और बड़ी गलती रही। एक और बड़ी गलती, बड़ी लंबी लिस्ट है nehru की गलतियों की। एक गलती और इन्होंने जो कि जो वो ग्वादर पोर्ट को जाने दिया। तो ग्वादर पोर्ट जो है, जो कि आज पाकिस्तान के पास है, चाइना जहाँ पे सीपेक बना रहा है, वो जो ग्वादर पोर्ट है वो ओमान के सुल्तान के पास था। उन्होंने जो है nehru को ऑफर दिया था कि आप एक मिलियन में इसको ख़रीद लो, लेकिन nehru ने इसको ख़रीदा नहीं। बाद में पाकिस्तान ने जो है तीन मिलियन में इसको ख़रीद लिया और वो उसका हो गया। तो ये अगर हमारे पास होता तो हमारी नेवी को एक बहुत बड़ा स्ट्रेटेजिक एडवांटेज मिलता। अब ये स्ट्रेटेजिक एडवांटेज हमारे लिए डिसएडवांटेज में बन, बनता जा रहा है, क्योंकि अब वहाँ पे जो है चाइनीज़ नेवल एक्टिविटी भी उधर होने लगी है। नेपाल जो है वो भारत में शामिल होना चाहता था। उन्नीस सौ बावन में उनके जो राजा हैं उन्होंने इस बात का अनुरोध किया था कि जो है आप भारत में नेपाल को मर्ज कर लीजिए, लेकिन जो है nehru ने जो है ऐसा नहीं किया। उन्होंने कह दिया कि भाई इससे जो है हमारे दूसरे देशों के साथ संबंध खराब हो सकते हैं और ये दोनों देशों के लिए भी ठीक नहीं रहेगा। ऐसा पता नहीं nehru को क्यों लगा था, तो उन्होंने जो है नेपाल को भारत में मर्ज नहीं किया। तो ये अगर कर लेते तो नेपाल में जो है, जो कि काफ़ी सुंदर सा देश है, वहाँ पे भी अच्छे टूरिस्ट आते हैं, तो हमारी इकोनॉमी जो है वहाँ पे से और ग्रो हो सकती थी। तो ये भी हमारे लिए अच्छी बात होती, लेकिन ये नहीं हो पाई। कुछ और गलतियाँ भी हुई हैं जो कि एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पे रही। एक और गलती ये रही कि उन्होंने जो है कॉमन सिविल कोड को जो है नहीं बदलने दिया और कॉमन सिविल कोड को एक तरह से हिंदू कोड कर दिया। तो जब संविधान बनाया गया था तो संविधान में जो भी नियम कायदे बनाए गए थे वो सभी के लिए समान रूप से बनाए गए थे, चाहे शादी का मामला हो, डिवोर्स का मामला हो, प्रॉपर्टी का मामला हो, सारे नियम कायदे जो हैं सब पर एक जैसे लागू होते थे।
और लेकिन जो है nehru ने ये जो है मुस्लिम वोटों का नुकसान होने की उनको संभावना लगती थी, इसलिए जो है इसका नाम उन्होंने चेंज करा दिया, हिंदू सिविल कोड कर दिया। तो जो भी नियम कायदे बनाए गए थे वो सिर्फ हिंदुओं पे लागू होते हैं, और हिंदुओं में अगर जोड़ लें तो वो सिखों पे भी, जैन पे भी, बौद्ध पे भी लागू होते हैं, क्योंकि ये भी उन्हीं के अंडर आ जाते हैं। तो nehru ने जो है एक तरह तरह की फ्रीडम जो है मुस्लिमों को दे दी कि आप जो है अपनी रिलीजियस कानून जो है साइड में अलग से चलाते रहो, और ये जो है किसी भी डेमोक्रेटिक कंट्री के लिए अच्छा नहीं होता। डेमोक्रेटिक होने का मतलब ये है कि आपके पास एक संविधान है और उसके जो नियम कायदे हैं वो देश के हर नागरिक पे समान रूप से लागू होते हैं, किसी के लिए विशेष कानून नहीं होने चाहिए। तो हमारे यहाँ जो है मुस्लिम पर्सनल लॉ अलग चलता है, हिंदू सिविल कोड अलग चलता है, जो कि बिल्कुल नहीं होना चाहिए। कॉमन सिविल कोड यानी कि सबके लिए एक जैसे कानून बिल्कुल होने चाहिए। आर्मी की बातें जो है nehru ने कभी नहीं मानी, उसका खामियाजा जो है देश को 1947 में भी भुगतना पड़ा, 1960 के दशक में भी भुगतना पड़ा। तो nehru अगर सेना की सुन रहे होते तो आज जो है परिणाम बिल्कुल अलग होते। अब कुछ हम बात करते हैं Indira gandhi की गलतियों के बारे में। तो Indira gandhi ने भी कुछ गलतियां की थी। 1974 में जो है भारत ने परमाणु टेस्ट किया था, इसके कारण जो है ग्लोबल कम्युनिटी जो है वो भारत के खिलाफ हो गई थी। अब इंदिरा ने जो है सोचा कि हमें श्रीलंका का यूएन में सपोर्ट मिल जाए। अब पता नहीं इनको क्यों पड़ी कि श्रीलंका जैसे छोटे देश का सपोर्ट जो है हमारे लिए यूएन में ज़रूरी है, और मिलता भी होता तो उससे कुछ होता जाता नहीं। तो इंदिरा ने जो है इस सपोर्ट के लिए जो है ये वाला आइलैंड जो है कच्चा थेवू आइलैंड जो है, जो कि भारत के ही पास था, जहाँ पे तमिलनाडु के मछुआरे जो है फिशिंग करते थे, वो जो है इन्होंने श्रीलंका को गिफ्ट में दे मारा। अब इसका नतीजा ये हुआ कि बड़ा जो है तमिल और श्रीलंका वालों का जो डिस्प्यूट है वो बढ़ा, और एलटीटीई जैसे संगठन जो है इसी एक बेवकूफ़ी के कारण पैदा हुए, और कई हमारे फौजी जो है वो भी शहीद हुए थे जब उनको श्रीलंका में भेजा गया था। एक छोटी गलती जो है बड़ा नुकसान हो जाता है, ये जो है गलती Indira gandhi की की हुई थी। शिमला समझौता जो है एक और Indira gandhi की बहुत बड़ी गलती थी। भारत ने जो है 1971 में बड़ी ही शानदार जीत दर्ज की थी, पाकिस्तान पर बुरी तरह हराया था, 90,000 से ज़्यादा सैनिक पाकिस्तान के जो है सरेंडर करे थे हमारे सामने, लेकिन इसका हम एक भी फ़ायदा नहीं उठा पाए। शिमला समझौते के तहत जो है Indira gandhi ने पाकिस्तान को सारा ऑक्यूपाइड लैंड वापस कर दिया और कश्मीर के मुद्दे को भी नहीं सॉल्व कर पाए। तो जब आपके पास किसी देश के 52,000 सैनिक हैं तो आप उससे कुछ भी करवा सकते थे, आप चाहें तो अपने पैरों में गिरा देते उन्हें, लेकिन जो है इंदिरा ने जो है वो नहीं करा, वो भी जो है पता नहीं क्यों इतनी ज़्यादा उदार हो गई अचानक से। एक और बड़ी गलती की थी moraji desai ने। अब इस गलती के कारण ही आज जो है पाकिस्तान एक न्यूक्लियर नेशन है, वरना नहीं होता।
तो एक सीक्रेट ऑपरेशन जो है रॉ और मोसाद ने, यानी कि इसराइल की जो एजेंसी है मोसाद और भारत की जो खुफिया एजेंसी है रॉ, इन दोनों ने मिलके जो है एक पाकिस्तान का जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है उसको तबाह करने का एक सीक्रेट मिशन लॉन्च किया था। लेकिन इस मिशन के बारे में जो है moraji desai ने पाकिस्तानी जनरल को बातों बातों में लीक कर दिया। तो ये जो पूरा पाकिस्तान का न्यूक्लियर सेटअप जो हो रहा था वो कहूता वाले एरिया में था और जो है moraji desai ने फ़ोन पर जो है मजाक में बोल दिया कि हमें पता है कि आप वहाँ पे क्या कर रहे हो। तो इससे जो है पाकिस्तान अलर्ट हो गया। उसने जो है बाद में रॉ और मोसाद के एजेंट्स को पकड़ लिया और उनकी निर्मम हत्या हो गई। तो भारत और इसराइल के दोनों के ही जो है कई एजेंट्स जो है वो मारे गए और ना सिर्फ मारे गए बल्कि इसके कारण जो है हमारे इसराइल के साथ संबंध भी काफ़ी ख़राब हो गए। इसके बाद जो है इसराइल ने हमारे साथ जो है कई सालों तक कोई काम नहीं किया, कोई अच्छा कोऑपरेशन नहीं किया। तो ये भी एक बहुत बड़ी गलती रही और इस गल, ये इसको मैं बहुत बड़ी गलती इसलिए बोलूँगा क्योंकि इससे जो है पाकिस्तान के पास एक न्यूक्लियर डेटरेंस आ गया है। तो आज जो पाकिस्तान छोटे मोटे हमले कर देता और हम इसका बड़ा जवाब नहीं दे दे पाते, उसका रीज़न यही है कि क्योंकि पाकिस्तान के पास न्यूक्लियर डेटरेंस है और ये न्यूक्लियर डेटरेंस है moraji desai की बेवकूफ़ी के कारण। मंडल कमीशन जो है vp singh की महाबेवकूफ़ी थी। कोई भी देश जो है तभी तरक्की करेगा जब उसके लोग एकजुट हों। बिखरे हुए लोग जो हैं कभी भी देश हित के बारे में नहीं सोचते, वो हमेशा अपने हित के बारे में सोचते हैं, अपने स्वार्थ के बारे में सोचते हैं, अपनी जात के बारे में सोचते हैं, वो देश के बारे में नहीं सोचते। तो पहले देश जो है हिंदू मुस्लिम में बटा हुआ था, vp singh ने जो है उसको और ज़्यादा बांट दिया, कुछ और टुकड़े कर दिए लोगों के मन में। तो वो जो है ओबीसी रिजर्वेशन लेके आ गए, जिसके कारण जो है देश के लोग और ज़्यादा बट गए और उन्होंने जो है आरक्षण को बढ़ा के 27 परसेंट और बढ़ा दिया। अब इसका एक नतीजा ये रहा कि भारत का जो टैलेंट था वो अमेरिका, यूरोप जैसे देशों में जाने लगा, जो कि आज भी जाता है। और भारत के लोग जो है अमेरिका की तरक्की करवाते हैं, यूरोप के देशों की तरक्की कराते हैं, पर खुद की नहीं करा पाते क्योंकि यहाँ उनके टैलेंट की कदर नहीं है। तो एक तो लोगों को उन्होंने डिवाइड कर दिया और ऊपर से ब्रेन ड्रेन वाली चीज़ जो है यहाँ पे और बढ़ गई। तो मंडल कमीशन जो है, जो कि vp singh का दिया हुआ, वो देश के लिए बहुत बुरा रहा है और आज भी बुरा ही कर रहा है। Rajiv Gandhi ने भी कुछ गलतियां की थी और उससे पहले जो है vp singh ने एक और गलती ये की थी कि उन्होंने जो है मुफ्ती मोहम्मद सईद की जो बेटी थी, जो रुबिया सईद, उसको जो है कुछ आतंकवादियों ने बंधक बना लिया था और उसके बदले उन्होंने पैसे और कुछ आतंकवादियों की रिहाई की मांग की थी। vp singh ने जो है पैसे भी दे दिए और जो है आतंकवादियों की रिहाई भी कर दी। तो ये गलत कल्चर जो है vp singh ने स्टार्ट कर दिया। इसके बाद जो है किडनैपिंग बड़ा कॉमन सा चीज़ हो गई, जो देखो वो जाके किसी को किडनैप कर लेता था कश्मीर में और जो भी आतंकवादी थे सबको छुड़ा लेता था। तो ये बाद में बड़े मास स्केल पे काम हुआ था।
और जो मुफ्ती मोहम्मद सईद की बेटी का जो किडनैपिंग का था वो ड्रामा ज़्यादा था, रियलिटी कम थी। Rajiv Gandhi ने जो है शाह बानो केस में जो किया था वो भी एक बहुत बड़ी बेवकूफ़ी थी, जिसके कारण जो है हिंदू मुस्लिम वाली खाई जो है और बढ़ गई और जो है डिवीज़न जो है लोगों के बीच और बढ़ गया। तो शाह बानो जो है जिनके हस्बैंड ने उनको डिवोर्स दे दिया था बिना कुछ गुजारा भत्ता दिए हुए, तो वो जो है सुप्रीम कोर्ट में गई। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला शाह बानो के पक्ष में किया था, लेकिन जो मौलाना मौलवी और जो कट्टरपंथी मुस्लिम लोग हैं उनके दबाव में आके जो है Rajiv Gandhi ने स्पेशल संसद का सत्र बुलाया और नया कानून बनाया और नए कानून के तहत जो है सिर्फ उन्हें तीन महीने का गुजारा भत्ता देना था। तो ये चीज़ करी उन्होंने। अब इस चीज़ के कारण जो है बीजेपी को एक चांस मिल गया कि congress को आप प्रो मुस्लिम बना दो, प्रो मुस्लिम पार्टी का लेबल लगा दो और यहाँ पे वो बीजेपी अपनी राजनीति शुरू कर दे। अब बीजेपी ने प्रो हिंदू राजनीति शुरू कर दी तो Rajiv Gandhi को लगा कि नुकसान होगा तो वो अयोध्या पहुँच गए। अयोध्या में जो है फिर उन्होंने मंदिर के गेट खुलवा दिए और उसके बाद जो सब हुआ वो हम जानते हैं। तो एक हिंदू मुस्लिम की खाई को बढ़ाने वाला काम जो है Rajiv Gandhi ने इस शाहबानो केस से कर डाला। तो संसद का सत्र जो है बुलाना एक खास समुदाय के लिए, एक खास व्यक्तियों के लिए, तो ये बहुत गलत बात है। किसी भी देश में ऐसा नहीं होना चाहिए। जो Rajiv Gandhi ने किया बहुत गलत किया, जिसके कारण जो है एक मुस्लिम तुष्टिकरण वाली राजनीति जो है बढ़ने लगी और जो आज भी थोड़ी बहुत चलती रहती है। कश्मीर को जो है और बड़ी गंभीर समस्या जो है Rajiv Gandhi ने बना दी। उन्नीस सौ सतासी तक जो है कश्मीर पीसफुल था, वहाँ इतने ज़्यादा कोई आतंकवादी संगठन नहीं थे, कोई सक्रिय नहीं था, शांति थी। लेकिन जो है इन्होंने जो है इसको जो है इस शांति को भंग कर दिया। तो मुस्लिम यूनाइटेड फ्रंट करके एक संगठन था, एक राजनीतिक संगठन था जिसने बीजेपी के साथ अलायंस किया। congress का नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ अलायंस था। Rajiv Gandhi को लगा कि बीजेपी जो है वहाँ पर अगर आती है, सत्ता में आती है, तो ये उनकी पार्टी के लिए अच्छा नहीं होगा। तो इन्होंने जो है इलेक्शन में ज़बरदस्त धांधली कराई और जो है नेशनल कॉन्फ्रेंस को जितवा दिया उस धांधली करा के। धांधली तो कराई, उसके साथ ही जो है इन्होंने एमयूएफ के नेताओं को जो है जेल में भी डलवा दिया और उनको यातना भी दी। इसका फ़ायदा जो है पाकिस्तान ने उठाया और उन नेताओं को जो है बाद में जो है पाकिस्तान ने इतना समर्थन दिया और आतंकवादी संगठन खड़े कर दिए। तो जो पहले प्रो इंडियन थे वो प्रो पाकिस्तानी बन गए। तो हिजबुल मुजाहिदीन जो है या हुर्रियत की बात करें तो ये सब जो है उसी इलेक्शन धांधली की देन है और इसी के कारण जो है बाद में जो है आतंकवाद, अशांति जो है कश्मीर में बढ़ गई, जिसका खामियाजा देश आज भी भुगत रहा है। हमारा बहुत बड़ा बजट जो है आज भी कश्मीर पे बर्बाद हो रहा है इन्हीं की इस गलती के कारण।
Rajiv Gandhi ने जो है वॉरेन एंडरसन को भी जाने दिया देश से बाहर। वॉरेन एंडरसन जो कि यूनियन कार्बाइड के मालिक थे, जिसने भोपाल में बड़ी गैस ट्रेजेडी की, लाखों लोग जो है वो मारे गए। आज भी भोपाल में कई बच्चे अपंग पैदा होते हैं इसी के कारण, और आज भी कई भोपाल वासी जो है इससे पीड़ित हैं। तो वॉरेन एंडरसन को जो है बाकायदा बाइज्जत जो है कार में बैठा के एयरपोर्ट से जो है रवाना किया गया। ये काम जो है उस समय के मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री अर्जुन सिंह ने किया था Rajiv Gandhi के कहने पे। अब जो खर्चा पानी जो है, जो मुआवजा जो है भोपाल के पीड़ितों को, अमेरिका की सरकार को और यूनियन कार्बाइड को देना था, वो हम दे रहे हैं। भारी संख्या में जब आपके लोग मारे जा रहे हैं और जिसने मारा है उसको आप सीधा खुला जाने देते हैं, तो ये गलत मैसेज देता है कि देश में सरकार है भी या नहीं है, कोई भी कुछ भी करके चला जाएगा और आप हाथ पे हाथ धरे बैठे रहेंगे। तो, तो अमेरिका के दबाव में जो है Rajiv Gandhi ने जो किया ये बिल्कुल गलत था, एक बहुत गलत संदेश जो है देश के बारे में जाता है इससे। I C eight one four hijack, ये Atal Bihari के समय की एक बहुत बड़ी बेवकूफ़ी है। काठमांडू में प्लेन हाईजैक किया गया था जो कि दिल्ली की तरफ आ रहा था। हाईजैकर जो है प्लेन को पाकिस्तान में ले जाना चाह रहे थे, लेकिन पायलट बड़े समझदार थे। पायलट ने जो है फ्यूल कम होने का बहाना ले जाके जो है प्लेन को अमृतसर पहुंचा दिया। एक तरह से उन्होंने भारत की सरकार को मौका दे दिया कि आप कमांडो ऑपरेशन लॉन्च कीजिए और बंधकों को छुड़ा लीजिए, या ऑपरेशन नहीं कर रहे हैं तो कम से कम बातचीत करें तो भारत के अंदर ही करें। लेकिन Atal Bihari vajpayee सोचते ही रह गए। वो सर्वदलीय बैठक बुला रहे हैं, सारी पार्टियों को बुला रहे हैं, फिर सोच विचार कर रहे थे कि क्या करें क्या नहीं करें। और इतने में जो है वहाँ के जो आतंकवादी थे जिन्होंने हाईजैक किया था वो अलर्ट हो गए और जो है प्लेन को वो ज़बरदस्ती यूएई ले गए। उसके बाद जो है भारत की सरकार ने यह तय किया कि कमांडो ऑपरेशन करेंगे, लेकिन यूएई की सरकार ने जो है उनकी ज़मीन से जो है कमांडो ऑपरेशन नहीं करने दिया और जो है बाद में ये प्लेन अफगानिस्तान गया और जो है Atal Bihari vajpayee जी ने जो है बाद में सारे आतंकवादियों को छोड़ा। तो ये एक उनके सुस्त रवैये का कारण है, वरना जो है उसको आसानी से जो है बंधकों को रिलीज करा लिया जा सकता था। और कुछ और गलतियां भी Atal Bihari vajpayee ने की। पहली गलती ये थी कि कारगिल वॉर को बड़ा लिमिटेड रखा। कोई पाकिस्तान ने एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी हमें दी थी कि आप जो है एक बड़ा हमला पाकिस्तान पे कर दो, पाकिस्तान की पूरी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को तोड़फोड़ डालो। ग्लोबल कम्युनिटी हमारे साथ थी क्योंकि पूरी दुनिया ने देखा था कि घुसपैठ जो है पाकिस्तान की तरफ से हुई थी। तो आपने कारगिल वॉर को लिमिटेड रख के जो है एक बहुत बड़ी गलती की। अब ये गलती जो है एक तरह से इसलिए हुई है क्योंकि उस समय हमारी फाइनेंशियल सिचुएशन ठीक नहीं थी।
आर्थिक प्रतिबंध हमारे ऊपर लगे हुए थे, पैसे की कमी थी, तो पैसा बचाने के लिए जो है Atal Bihari vajpayee ने उस युद्ध को बड़ा सीमित सा रखा। अगर उस युद्ध में परमिशन दी जाती कि आर्मी बॉर्डर क्रॉस करे और पाकिस्तान पे बड़ा हमला करे तो बहुत बड़े फायदे जो है हमें आगे के लिए होते। इन्होंने जो है संसद पर जो हमला हुआ उसका भी कोई जवाब नहीं दिया। तो ये जो है एक गलत मैसेज देता है दुश्मन को, ये मैसेज देता है कि आप कुछ भी कर लो, हम कुछ नहीं करने वाले, जवाब नहीं देने वाले। एक और बड़ी गलती इन्होंने ये की थी कि रशिया ने जो हमें फ्री में एयरक्राफ्ट कैरियर ऑफर किया था, ये जो है उसको उस समय नहीं लिया। उन्होंने इसलिए नहीं लिया क्योंकि वही पैसे बचाने थे, देश की आर्थिक हालत सही नहीं थी, तो उन्होंने सोचा कि एयरक्राफ्ट का कैरियर का मेंटेनेंस वगैरह खर्चा ज़्यादा हो जाएगा, तो उन्होंने नहीं लिया। अब यही सेम एयरक्राफ्ट कैरियर जिसको I N S आज विक्रमादित्य बोलते हैं, वही जो है हमने बाद में कई बिलियंस खर्च करके लिया, जो कि हमें पहले फ्री में मिल रहा था। Manmohan Singh की भी बहुत सारी गलतियां रहीं। सबसे बड़ी गलतियां ये रहीं कि बड़े साइलेंट पीएम रहे, हर घोटाले पे ये चुपचाप रहे। टू जी हो, कोयला हो, थोरियम घोटाला हो, आधार सोसाइटी घोटाला हो, कॉमनवेल्थ घोटाला हो, घोटाले पे घोटाले हुए और ये चुपचाप बैठे रहे। तो एक बहुत ही बेकार पीएम जो है ये रहे। तो ये रही मेरी आज की बात। आप अपने विचार कमेंट में बता सकते हैं। आने वाले वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को दबा दीजिए ताकि आप कोई वीडियो मिस ना करें। इसी के साथ जो है मैं अपनी बात ख़त्म करता हूँ। आपने मुझे सुना उसके लिए धन्यवाद। जय हिंद।